मुंबई के मलाड इलाके में रोड रेज में 28 साल के एक शख्स को भीड़ ने पीट पीट कर मार डाला। बताया गया हमले का शिकार हुआ पीड़ित शख्स अपनी बाइक से जा रहा था, तभी उसे एक ऑटो ने ओवरटेक किया। इस बात को लेकर दोनों के बीच झगड़ा हुआ, जिसमें दोनों ने एक दूसरे के साथ मारपीट की। इसी बीच आरोपी के साथ उसके साथी भी आए और पीड़ित को मारने लगे। इस पूरी मारपीट के दौरान पीड़ित के माता पिता ने अपने बच्चे को बचाने के लिए पूरी कोशिश की। पीड़ित की मां तो उसके ऊपर ही लेट गई, मगर आरोपी फिर भी लगातार पीड़ित को मारते रहे। भीड़ की लगातार पिटाई से पीड़ित शख्स की मौत हो गई है। पुलिस ने नौ लोगों को हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया है। डिंडोशी पुलिस के मुताबिक ये घटना शनिवार शाम पुष्पा पार्क के पास हुई, जब अविनाश कदम नामक ऑटो चालक ने बाइक सवार को ओवरटेक करते हुए तेज टक्कर मारी। जब आकाश माइन नामक बाइक चालक कदम से भिड़ गया तो ये झगड़ा हिंसा में बदल गया और दूसरे ऑटो चालक भी उसके साथ शामिल हो गए और माइन की पिटाई कर दी, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। इस पूरी घटना का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें माइन को जमीन पर गिराने के बाद उस पर क्रूर हमला दिखाया गया है। इस फुटेज में माइन की मां दीपाली उसे बचाने की पूरी कोशिश करती हुई उसके ऊपर लेट गई और उसे कसकर पकड़ लिया। इस बीच माइन के पिता हमलावरों को रोकने की कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आरोपियों ने उन पर भी हमला कर दिया। पुलिस ने कहा कि पीड़ित को अस्पताल में लाया गया, जहां इलाज के दौरान रात में उसकी दुखद मौत हो गई। इस घटना के बाद आरोपी ऑटो रिक्शा चालक और दूसरे लोगों के खिलाफ भारतीय न्याय संहिता की धाराओं के तहत हत्या का मामला दर्ज किया गया। पुलिस ने ऑटो रिक्शा ड्राइवर कदम को गिरफ्तार कर लिया, उसे अदालत में पेश किया गया और पुलिस हिरासत में भेज दिया गया।